तो स्टुडन्स इसका पहले हमने गुल्डन वर्ट्स पढ़े थे थैंक यू वेलकम प्लीज सोरी एक्स्क्यूज मी यह सारे गुल्डन वर्ट्स के बारे में पढ़े था और टुड़े इन इस लेशन वे आर गोईंग तो रीड अबाउट बुक टाइन लेशन नमेर टेन बुक टाइन याने के किताबों का वक्त पहला हर्ड वर्ट है मतलब हो सकता है नेक्स्ट वर्ट इस वाय ओ यू आर याने आपका नेक्स्ट एस डबली सी याने देखना तो स्टुडन्स यहां पर किसका पिक्चर है बुक का ओके बी डबल ओ के बुक चलो अब हम स्टेट्मेंश लगते हैं सेंटेंस लगते हैं सबसे पहले आपको क्या दिखा जारा पिक्चर में गॉल ओके गॉल क्या कहे रहे हैं हाव यू गॉट यूर बुक हव यू यू जी ओ टी गॉट वाइए यू और यूर और यूर और यह क्या है बुक हव यू गॉट यूर बुक क्या आपको आपके बुक मिली बॉय क्या कह रहा है येस वाइए येस एस आई हाव हाँ मुझे मिली उसके हाथ में देखो ओके फिर लड़की क्या कहते है यम एवाइ मैं आई एस डबड़ी सी आई टी इट मैं आई सी इट क्या मैं देख सकती हूँ बॉय क्या कहता है येस वाइएस येस यू मैं आप देख सकते हूँ नेक्स्ट तो फिर गर्ल क्या कहते है थैंक यू देखने के बाद क्या कहते है गर्ल टी एच इन के थैंक वाइओ यू थैंक यू और लास्ट वाले सेंटेंस में बॉय क्या कह रहा है यू वाइओ यू एर डबलू एल वल सी ओ यमी कम यू आर वेलकम मैं आपका आभारी अगर आपका कोई friend आपको कोई pencil eraser देता है या फिर आपको कुछ book दिखाता है आपको तो आपको उसे क्या कहना चाहिए thank you और फिर उसके बाद जिसे आप thank you कहोगे वो क्या बोलेगा आपको welcome you are welcome okay students आया समझ में तो आपको यह बात याद रखने रखने किये कि अगर कोई आपको मदद करता है तो उसे आपको thank you बोलना चाहिए okay thank you